हेलो एवरीवन, आज की इस क्लास में Sociology के टॉप थर्टी क्वेश्चंस के बारे में बात करने वाले हैं। एंड, uh, ये क्लास आपके नेट एग्ज़ाम के अलावा ASSISTANT PROFESSOR exam में जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उनका लेवल रहने वाला है। क्लास स्टार्ट हो इससे पहले आप सभी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए। अगर आप NET, JRF, PGT, GIC या फिर ASSISTANT PROFESSOR exam की तैयारी कर रहे हैं Sociology से, तो इस चैनल के साथ जुड़कर आप यहां से अपनी स्टडी को कंप्लीट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में उन सभी वीडियोस के फोल्डर्स मिल जाएंगे, आप वहां से उन वीडियोस को देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, सभ्यताओं के संघर्ष की प्रस्थापना है कि शीत, उत्तर शीत युद्ध विश्व में लोगों की सांस्कृतिक और धार्मिक पहचान संघर्ष के प्राथमिक स्रोत होगी। यह विचार किसका है? ऑप्शंस दिए गए हैं Sorokin, Samuel P Huntington, Toynbee, Spengler. सभ्यताओं के संघर्ष की प्रस्थापना है कि उत्तर शीत युद्ध विश्व में लोगों की सांस्कृतिक और धार्मिक पहचान संघर्ष के प्राथमिक स्रोत होगी। यह विचार इनमें से किसका है? और यहाँ पर सही क्या हो जाएगा? ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर right answer Samuel P Huntington, option B यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोसाइटी इन इंडिया के लेखक है। ऑप्शंस दिए गए हैं Auguste Comte, David J Mandelbaum, Radha Kamal Mukherjee, D N Majumdar. Society in India किसकी पुस्तक है? सोसाइटी इन इंडिया, तो यहाँ पर सही हो जाएगा David J Mandelbaum, option B यहाँ पर राइट होगा। ठीक है, बी यहाँ पर राइट है और ये आपके नेट एग्जाम में पूछी जा चुकी है। नेक्स्ट है the structure of Hindu society पुस्तक किसकी है? N K Bose, A R Desai, Irawati Karve, Surjit Sinha यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। पुस्तक का नाम है the structure of Hindu society. And, uh, sociology की जो इम्पोर्टेंस बुक्स हैं उन्हें पहले ही कंप्लीट कराया जा चुका है, उनकी क्लासेस ली जा चुकी हैं। प्लेलिस्ट में आपको उसका फोल्डर मिल जाएगा। एंड अभी तक इस चैनल पर जितने भी टॉपिक्स कंप्लीट कराए गए हैं, जितने भी क्लासेस ली गई हैं, उन सभी का आपको फोल्डर मिल जाएगा। सभी का फोल्डर बना दिया गया है। प्लेलिस्ट आप चेक करेंगे तो सारे फोल्डर्स आपको वहीं पर मिल जाएंगे। ठीक है, तो आप वहां से देख सकते हैं जिन्होंने भी नहीं क्लासेस देखी हैं। तो यहाँ पर सही क्या हो जाएगा? The structure of Hindu society ये पुस्तक किसकी है? एन के बोस की है। एन के बोस का पूरा नाम क्या है? निर्मल कुमार बोस है। ठीक है, एन के बोस का पूरा नाम है निर्मल कुमार बोस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिला सशक्तिकरण वर्ष घोषित किया गया था। तो महिला सशक्तिकरण वर्ष कब घोषित किया गया था? यहाँ पर सही क्या होगा?
सही यहाँ पर होगा 2001, 2001 ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, ओडिशा की जुआंग जनजातियों के बीच क्षेत्र अनुसंधान किया है। ऑप्शंस दिए गए हैं S C Dubey, N K Bose, Kathleen Gough, F G Bailey. Odisha की जुआंग जनजातियों में जो फील्ड वर्क हुआ है, रिसर्च किया है, वह इनमें से किसने किया है? तो यहाँ पर सही क्या हो जाएगा? यहाँ पर भी निर्मल निर्मल कुमार बोस होंगे, एन के बोस, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सामाजिक परिवर्तन अनुकूलन की स्वाभाविक प्रक्रिया का परिणाम है, यह कथन है। ऑप्शन है स्पेंसर, ऑगबर्न, पेरेटो, पार्सन। सामाजिक परिवर्तन अनुकूलन की स्वाभाविक प्रक्रिया का परिणाम है, यह इनमें से किसका कहना है? एक आप अभी क्लास देख रहे हैं आठ बजे, एक शाम को पाँच बजे क्लास होती है बिहार पी पीजीटी और स्टेट एग्ज़ाम से रिलेटेड क्लासेस, वहाँ पर जो क्वेश्चंस हैं उन क्लासेस में फाइव जो पाँच बजे होती है शाम को, उस क्लासेस में कराया जा रहा है। तो जितने भी लोग पीजीटी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं या बिहार स्टेट एग्ज़ाम देने वाले हैं, वे सभी शाम को पाँच बजे क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। और यहाँ पर सही क्या होगा? ऑप्शन ए होगा स्पेंसर, हर्बर्ट स्पेंसर होगा, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। हर्बर्ट स्पेंसर ने आ, आ, सामाजिक संरचना यानी कि जो सोशल स्ट्रक्चर है इसकी तुलना मानवीय शरीर से की थी और सामाजिक संरचना इस अवधारणा का प्रयोग भी स्पेंसर ने सबसे पहले ही किया था। स्पेंसर को सामाजिक डार्विनवादी विचारक भी कहा जाता है और इन्होंने समाज के दो प्रकार बताए थे, एक तो शिकारी समाज और दूसरा औद्योगिक समाज है। ये याद रखिएगा, प्रश्न इस तरीके से पूछा जाता है। जितनी भी आपको बातें बताई हैं इनसे संबंधित प्रश्न एग्जाम्स में बनते हैं। और इनका ये भी कहना था कि समाज का सरलता से जटिलता की ओर विकास होता है। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, जाति व्यवस्था के अध्ययन के आधार पर भारतीय समाज और संपूर्ण समा संपूर्ण जीवन व्यवस्था को समझने का प्रयत्न किस समाजशास्त्री ने किया है? ऑप्शन है DP Mukherjee, Narmadeshwar Prasad, S C Dubey, A K Saran. यहाँ पर सही क्या होगा? जाति व्यवस्था के अध्ययन के आधार पर भारतीय समाज और संपूर्ण जीवन व्यवस्था को समझने का प्रयत्न इनमें से किस समाजशास्त्री ने किया है? सही क्या होगा यहाँ पर? राइट आंसर क्या हो जाएगा? Right answer DP Mukherjee, Dhurjati Prasad Mukherjee होगा। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र का संस्थात्मक सिद्धांत में बताया गया है कि सामाजिक मूल्य और परंपराएं आर्थिक जीवन को अत्यधिक मात्रा में प्रभावित करती हैं। यह इनमें से किसका कहना है? ऑप्शंस दिए गए हैं Radha Kamal Mukherjee, DP Mukherjee, A R Desai या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। अर्थशास्त्र का संस्थात्मक सिद्धांत में बताया गया कि सामाजिक मूल्य और परंपराएं आर्थिक जीवन को अत्यधिक मात्रा में प्रभावित करती हैं। किसका कहना है ये?
तो यहाँ पर सही हो जाएगा doctor Radha Kamal Mukherjee. Radha Kamal Mukherjee option A यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the myth of the caste system पुस्तक के लेखक है Levi Strauss, Ghurye, Narmadeshwar Prasad, D N Majumdar. यह पुस्तक किसकी है? The myth of caste system. Levi Strauss, Ghurye, Narmadeshwar Prasad, D N Majumdar options दिए गए हैं। यहाँ पर सही क्या हो जाएगा? The myth of caste system, तो यहाँ पर सही हो जाएगा नर्मदेश्वर प्रसाद। ठीक है, नर्मदेश्वर प्रसाद हो जाएगा ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है, औद्योगिक समाज को पूर्णतः श्रम विभाजन पर आधारित समाज माना है, इनमें से यह तर्क किसका है? Adam Smith, Durkheim, Hayden, Spencer options दिए गए हैं। औद्योगिक समाज पूर्णतः श्रम विभाजन पर आधारित समाज है, यह तर्क किसका है? Adam Smith, Durkheim, Hayden, Spencer यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। सही क्या हो जाएगा? और यहाँ पर अभी इससे पहले नर्मदेश्वर प्रसाद आए थे, इनकी ये पुस्तक है the myth of caste system. इन्होंने जनजा जो कुलीनीकरण की है अवधारणा वो दी हुई है। ठीक है, कुलीनीकरण की अवधारणा नर्मदेश्वर प्रसाद ने दी है। ठीक है, और बिहार के पटना विश्वविद्यालय में इन्हीं के नेतृत्व में समाजशास्त्र की जो समाजशास्त्र विभाग है उसकी स्थापना भी की गई थी 1953 में, ये भी याद रखिएगा। ठीक है, बिहार में पटना विश्वविद्यालय में डॉक्टर नर्मदेश्वर प्रसाद के नेतृत्व में ही उन्नीस सौ तिरपन में समाजशास्त्र विभाग की स्थापना की गई थी। ठीक है, कुलीनीकरण की अवधारणा इन्होंने दी हुई है। चलिए यहाँ पर देख लेते हैं, यह किसका कहना है? औद्योगिक समाज श्रम विभाजन पर आधारित समाज है, तो यहाँ पर सही हो जाएगा ऑप्शन बी दुर्खीम। ठीक है, दुर्खीम यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अब दुर्खीम की महत्वपूर्ण अवधारणाओं के बारे में बात की जाए तो सर्वप्रमुख अवधारणा इनकी सामाजिक श्रम विभाजन का सिद्धांत है। दूसरा, आत्महत्या का इन्होंने सिद्धांत दिया था, जिसमें कि चार तरह के आत्महत्याओं की बात की थी, यानी कि आत्महत्या के चार प्रकार बताए थे। आत्महत्या को कोई व्यक्तिगत क्रिया नहीं है, बल्कि इन्होंने सामाजिक क्रिया माना था, सामाजिक तथ्य माना था आत्महत्या को। इसके अलावा सामूहिक प्रतिनिधान की अवधारणा दी थी। धर्म की उत्पत्ति का सामाजिक सिद्धांत इन्होंने दिया हुआ है। कहाँ पर अध्ययन था इनका? तो ऑस्ट्रेलिया की अरुंटा जनजाति पर इन्होंने अध्ययन किया था। ठीक है, इन सभी अवधारणाओं, इन सभी बातों को ध्यान में रखिएगा, एग्जाम्स में अक्सर पूछ ली जाती हैं। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, यह किसका विचार है कि मनुष्य अपनी सामाजिक प्रकृति की संतुष्टि के लिए अनेक समूह, संगठन और सहचर का निर्माण करता है? MacIver, Green, Adam Smith, Sir Henry Mann options है। यह किसका विचार है कि मनुष्य अपनी सामाजिक प्रकृति की संतुष्टि के लिए अनेक समूह, संगठन और सहचर का निर्माण करता है? यहाँ पर सही क्या हो जाएगा?
सही क्या होगा यहाँ पर? मैकेवर होगा। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द मॉडर्न स्टेट पुस्तक है, Engels, Karl Marx, Hegel, MacIver options दिए गए हैं। द मॉडर्न स्टेट किसकी हो जाएगी पुस्तक? मैकेवर, ठीक है, मैकेवर की है, डी यहाँ पर सही हो जाएगा। प्रश्न है, सांस्कृतिक मनोवृत्ति की अवधारणा के जनक हैं। Ogburn, Sorokin, Veblen, Linton options दिए गए हैं। सांस्कृतिक मनोवृत्ति की अवधारणा किसने दी है? सांस्कृतिक मनोवृत्ति की अवधारणा के जनक कौन है? सही क्या होगा यहाँ पर? सोरोकिन होगा। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। सोरोकिन ने सबसे पहले सामाजिक गतिशीलता का अध्ययन किया था अपनी पुस्तक सोशल मोबिलिटी में, और ये पुस्तक 1927 में आती है, ये भी याद रखिएगा। इसके अलावा सोरोकिन ने सामाजिक परिवर्तन का सांस्कृतिक गत्यात्मकता का सिद्धांत भी दिया था, और उनके इस सिद्धांत को सीमाओं का सिद्धांत, उतार चढ़ाव का सिद्धांत, घड़ी के पेंडुलम के सिद्धांत के नामों से भी जाना जाता है, और इस तरीके से पूछा भी जाता है कि किसका सिद्धांत है, ठीक है, तो याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, नगरीकरण का तात्पर्य केवल लोगों का गांवों से शहरों की ओर गमन ही नहीं है, बल्कि लोगों के विचारों, व्यवहार, मनोवृत्तियों, मूल्यों आदि में भी परिवर्तन सम्मिलित है। यह किसका कथन है? ऑप्शंस है Louis Wirth, Robert Redfield, Fairchild, Srinivas. यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। सही क्या होगा? सही क्या होगा यहाँ पर? Louis Wirth, Robert Redfield, Fairchild, Srinivas options हैं। नगरीकरण का तात्पर्य केवल लोगों का गांवों से शहरों की ओर गमन ही नहीं है, बल्कि लोगों के जो विचार हैं, व्यवहार है, उनकी मनोवृत्तियाँ, मूल्य, इन सभी में भी परिवर्तन देखने को मिलता है। और ये कहना किसका है? फेयरचाइल्ड का है, ठीक है। फेयरचाइल्ड ने इस तरीके से नगरीकरण को परिभाषित किया है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है पुस्तक से संबंधित, द नेचर ऑफ कल्चर किसकी पुस्तक है? Are Linton, Alfred Kroeber, Majumdar, Leach options दिए गए हैं। द नेचर ऑफ कल्चर किसकी हो जाएगी पुस्तक? सही यहाँ पर क्या होगा? द नेचर ऑफ कल्चर किसकी हो जाएगी? द नेचर ऑफ कल्चर हो जाएगी अल्फ्रेड क्रोबर की, ठीक है। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। कल्चर यानी कि संस्कृति, इस पर क्लास ली जा चुकी है, इसका आपको प्लेलिस्ट में फोल्डर मिल जाएगा, तो वहाँ से आप उन क्लासेस को देख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए पुस्तक है कम्युनिटी कॉन्फ्लिक्ट, पुस्तक किसकी है? Karl Marx, Habermas, Collins, Coleman options दिए गए हैं। कम्युनिटी कॉन्फ्लिक्ट किसकी हो जाएगी? कम्युनिटी कॉन्फ्लिक्ट किसकी है पुस्तक? सही यहाँ पर होगा कॉलमैन, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है रेवोल्यूशन एंड काउंटर रेवोल्यूशन किसकी है पुस्तक? David Lockwood, Lipset, Majumdar, Ivan Illich options हैं। रिवॉल्यूशन एंड काउंटर रिवॉल्यूशन किसकी पुस्तक है? David Lockwood, Lipset, Majumdar, Ivan Illich.
सही क्या होगा? सही यहाँ हो जाएगा लिपसेट, ठीक है, ये पुस्तक लिपसेट की है, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है द कैपिटलिस्ट रेवोल्यूशन किसकी है? Bourdieu, Lloyd Warner, Peter Berger, Veblen. Option है द कैपिटलिस्ट रेवोल्यूशन किसकी पुस्तक है? किसकी हो जाएगी ये पुस्तक? पीटर बर्जर, ठीक है, पीटर बर्जर की है, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। अब देखिए यहाँ पर प्रश्न है, निम्न में से किसने समाजीकरण की विवेचना वंशानुगत और पर्यावरण के आधार पर की है? ऑप्शन है Charles Cooley, Johnson, L F Ward, Kingsley Davis. इनमें से किसने समाजीकरण की विवेचना वंशानुगत और पर्यावरण के आधार पर की है? सही क्या होगा? सही यहाँ पर हो जाएगा एल एफ वार्ड, ठीक है, एल एफ वार्ड होगा, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, किसका कहना है कि व्यावसायिक योग्यता प्राप्त करना पूर्वाभासी समाजीकरण करना ही है? Broom and Selznick, Robert King Merton, Hyman, Johnson options दिए गए हैं। सही क्या होगा? यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? किसका कहना है कि व्यावसायिक योग्यता प्राप्त करना पूर्वाभासी समाजीकरण करना ही है? Broom and Selznick, Robert King Merton, Hyman, Johnson है यहाँ पर। और समाजीकरण इस, इस टॉपिक को कंप्लीट कराया जा चुका है, इसका आपको प्लेलिस्ट में फोल्डर मिल जाएगा, वहाँ से देख सकते हैं। समाजीकरण की बात की जाए तो सब, सबसे पहले समाजीकरण का जो अध्ययन है किसने किया है, इस अवधारणा का प्रयोग किसने किया है, तो जॉर्ज हर्बर्ट मीड है, ठीक है, क्या नाम है इनका? जॉर्ज हर्बर्ट मीड है, इन्होंने किया है। और समाजीकरण कैसी है प्रक्रिया? एक सीखने की प्रक्रिया है, ठीक है, सीखने की प्रक्रिया है जो व्यक्ति के जीवन भर चलती है, जीवन भर चलती है चूँकि इसलिए इसमें गतिशीलता पाई जाती है, गतिशीलता पाई जाती है। और एक प्रश्न पूछा जाता है महत्वपूर्ण अवस्था का। महत्वपूर्ण अवस्था क्या है समाजीकरण की? तो बाल्यावस्था से किशोरावस्था मानी जाती है समाजीकरण की महत्वपूर्ण अवस्था। और एक प्रश्न आता है कि व्यक्ति इसकी समाजीकरण में क्या होता है कि जो व्यक्ति है, जिस समाज का सदस्य है, उस समाज के जो मूल्य हैं, विचारधारा है, मानदंड है, उनको आत्मसात करने की प्रक्रिया। ऑप्शन में दे देते हैं कंफ्यूज करने की कि दूसरे समाज की, दूसरे समाज की नहीं, व्यक्ति जिस समाज का सदस्य है उसी समाज के मूल्यों को आत्मसात करेगा, ठीक है। तो ऐसी प्रक्रिया क्या कहलाएगी? समाजीकरण कहलाएगी, ये भी याद रखिएगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा सही? ऑप्शन ब्रूम एंड सेल्जनिक हो जाएगा, ए यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने समाजीकरण की चर्चा में स्थिति की परिभाषा का सिद्धांत दिया है? S Freud, W I Thomas, H M Johnson या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। सही क्या होगा?
किसने समाजीकरण की चर्चा में स्थिति की परिभाषा का सिद्धांत दिया है? राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा option B W I Thomas. B यहाँ पर सही होगा। प्रश्न है द चाइल्ड इन अमेरिका यह पुस्तक किसकी है? Charles Cooley, Kingsley Davis, Bottomore, W Thomas यहाँ पर ऑप्शंस हैं। सही क्या होगा? द चाइल्ड इन अमेरिका पुस्तक किसकी है? Charles Cooley, Kingsley Davis, Bottomore, Thomas, W Thomas options दिए गए हैं। राइट आंसर डब्ल्यू थॉमस होगा, डी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिस्थितियां ग्रहण की जाती है जबकि भूमिकाएं संपादित की जाती हैं, यह किसका कहना है? Linton, Merton, MacIver, Parsons options दिए गए हैं। परिस्थितियां ग्रहण की जाती है जबकि भूमिकाएं संपादित की जाती हैं, यह किसका कहना है? स्टेटस एंड रोल इस टॉपिक को भी कंप्लीट कराया जा चुका है। स्टेटस और रोल यानी कि परिस्थिति और भूमिका से संबंधित सभी अवधारणाओं पर क्लासेस ली जा चुकी है, एमसीक्यू सॉल्व कराए गए हैं इनसे रिलेटेड। प्लेलिस्ट में भी इसका फोल्डर मिल जाएगा। रॉल्फ लिंटन, रॉल्फ लिंटन ने ही सबसे पहले परिस्थिति और भूमिका इस अवधारणा का प्रयोग किया था, व्यवस्थित तरीके से अध्ययन किया था और इसका वर्णन उन्होंने अपनी पुस्तक द स्टडी ऑफ मैन में किया था। पुस्तक पूछी जाती है किस पुस्तक में इन्होंने बात की है, तो पुस्तक का नाम है द स्टडी ऑफ मैन, और डायरेक्टली भी पूछ लिया जाता है कि यह पुस्तक किसकी है, तो ये ऐसे याद रखिएगा। और परिस्थिति के इन्होंने दो प्रकार बताए थे, प्रदत्त परिस्थिति और अर्जित परिस्थिति, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने नातेदारी व्यवस्था का वर्गीकरण प्रारंभिक और जटिल व्यवस्था में किया है? ऑप्शन है Levi Strauss, Morgan, Radcliffe Brown, Evans, Pritchard. नातेदारी व्यवस्था का वर्गीकरण प्रारंभिक और जटिल व्यवस्था में इनमें से किसने किया है? सही क्या होगा यहाँ पर? सही, सही हो जाएगा यहाँ पर लेविस्ट्रॉस, लेविस्ट्रॉस हो जाएगा, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। और लेविस्ट्रॉस ने संरचनावाद की अवधारणा दी थी, ठीक है, संरचनावाद की अवधारणा इन्होंने दी थी। इसके अलावा मिथ की अवधारणा भी इनकी ही है, मिथ या हिंदी में से मिथक बोलते हैं, ठीक है, इसकी अवधारणा भी लेविस्ट्रॉस ने दी है। ए यहाँ पर सही होगा। प्रश्न है किस, किसने स्थिति जन और सुव्यवस्थित अपराधों का वर्गीकरण दिया? वॉल्टन, बोगर, लेमर्ट या फिर इनमें से कोई नहीं।
अपराध यानी कि क्राइम की बात की जाए तो इस टॉपिक को भी कंप्लीट कराया गया है। स्थितिजन और सुव्यवस्थित अपराधों का जो वर्गीकरण है इनमें से किसने दिया? तो यहाँ पर सही क्या हो जाएगा? लेमर्ट हो जाएगा। लेमर्ट ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है किसका विचार है कि सामान्य अपराधी एक मिथक है? सामान्य अपराधी एक मिथक है, यह इनमें से किसका कहना है? ऑप्शन है David Abrahamsen, A R Lindesmith, Toft, Maurer यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। David Abrahamsen, A R Lindesmith, Toft, Maurer यहाँ पर ऑप्शंस हैं। इनमें से किसका विचार है कि समान अपराधी एक मिथक है? सही क्या होगा यहाँ पर? सही क्या होगा? सही हो जाएगा डेविड अब्राहमसेन, ए यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है किसने व्यक्ति और समाज के बीच होने वाली अंतःक्रिया में परिवर्तन को सामाजिक परिवर्तन कहा? यानी कि जब व्यक्ति और समाज के बीच में जो अंतरक्रिया होती है उस अंतरक्रिया में जब कोई परिवर्तन देखने को मिलता है तो वह परिवर्तन ही सामाजिक परिवर्तन कहलाता है। इस तरीके से सामाजिक परिवर्तन को किसने परिभाषित किया है? तो यहाँ पर सही क्या हो जाएगा? पार्सन्स हो जाएगा। ठीक है, टॉलकेट पार्सन्स ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। पार्सन्स के समाजशास्त्र में तीन महत्वपूर्ण योगदान रहे हैं। एक तो सामाजिक व्यवस्था पर रहा है, दूसरा इनका सामाजिक क्रिया पर रहा है और तीसरा प्रकारवाद पर रहा है। इसके अलावा अगर इनके अवधारणाओं की बात की जाए तो संस्थाकरण की अवधारणा इन्होंने दे रखी है, द्वितीयक संस्था की अवधारणा भी इन्होंने ही दी है और पृथक नाभिकीय परिवार की अवधारणा भी पार्सन्स ने दी हुई है। ठीक है, तो ये कुछ महत्वपूर्ण अवधारणाएं थी, इन्हें भी याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है किसके अनुसार युद्ध मनुष्य के मानवीय संघर्ष का सबसे अधिक हिंसात्मक रूप है? ऑप्शंस है Hegel, Karl Marx, William J Goode, Kimball Young. यहाँ पर सही क्या होगा? युद्ध मनुष्य के मानवीय संघर्ष का सबसे अधिक हिंसात्मक रूप है, या किसने कहा है? सही क्या होगा? सही होगा Kimball Young. Kimball Young option D यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है निम्न में से किसने भूमिका शब्द का प्रयोग अपनी परिभाषा में विशेष परिस्थिति से संबंधित सांस्कृतिक प्रतिमान की समग्रता के लिए किया? Rolf Linton, Bottomore, Fraser, Tönnies options हैं। इनमें से भूमिका शब्द का प्रयोग अपनी परिभाषा में विशेष परिस्थिति से संबंधित सांस्कृतिक प्रतिमान की समग्रता के लिए इनमें से किसने किया है? सही क्या होगा यहाँ पर? राइट आंसर क्या होगा? रॉल्फ लिंटन। ठीक है, रॉल्फ लिंटन होगा, ए यहाँ पर सही होगा। एंड लास्ट क्वेश्चन है निम्न में से किसने भारतीय ग्रामीण समाज के गुटबाजी का अध्ययन करने के लिए दो परिप्रेक्ष्यों का प्रयोग किया? संरचनात्मक, प्रकार्यात्मक और व्यवहारवादी ये परिप्रेक्ष्य हैं। इन परिप्रेक्ष्यों का प्रयोग भारतीय ग्रामीण समाज में गुटबाजी का अध्ययन करने के लिए इनमें से किसने किया है? ऑप्शन है Oscar Lewis, Louis Wirth, Hardiman, M N Srinivas. तो यहाँ पर सही क्या हो जाएगा?
यहाँ पर सही हो जाएगा हार्डीमैन, ठीक है, हार्डीमैन यहाँ पर ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। तो आज के क्लास में बस इतना ही। I hope ये आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा।